और इस उत्तर भारत की या भारत की पूरी राजनीति को आप माइनस कांशीराम कहीं नहीं देख पाएंगे। एक ऐसा नाम जिसने पूरे भारत की राजनीति को बदल दिया, बहुत बड़े तबके को आत्मविश्वास दिया, राजनीतिक प्रतिनिधित्व दिया, हिस्सेदारी दी। उत्तर भारत में एक दौर था मिले मुलायम कांशीराम, आदरणीय मायावती जी हों या कांशीराम जी हों, इन लोगों की जो भूमिका है वो बहुत सुनहरे अक्षरों में रखी जाएगी। लेकिन राजनीति कई बार समाज जब तैयार होता है ना, तो समाज पहचानता है कि अच्छा आपका सम्मान हम करते हैं, हम वो लोग नहीं हैं जो आज भी मायावती जी का कोई अपमान कर दे और हम बर्दाश्त कर लें। लेकिन हम ये जानते हैं कि वो समाज जो मायावती जी का सम्मान बहुत करता है, लेकिन अगर उसे भी दिखा कि इस समय जब संविधान बचाना था, इस समय जब सामाजिक न्याय बचाना है, इस समय जब बीजेपी को हराना जरूरी है, तो उस समाज ने निर्णय ले लिया और उस समाज ने निर्णय लेकर के इंडिया गठबंधन का साथ दिया। अब मैं एक उदाहरण से मैं समझाऊं कि ये यूपी कर क्या रहा था। कहीं आग लगी हो तो तीन चीजें एक साथ होती हैं। एक वो तबका होता है जो आग लगाने में शामिल होता है, दूसरा वो तबका होता है जो चुपचाप देख करके अफसोस तो कर रहा है कि हाय आग लग गई, लेकिन न बुझाने में शामिल है न लगाने में शामिल है। और तीसरा एक तबका था जो हाथ में आया, पानी, मिट्टी, फूंकना, जो भी हो सका, वो आग बुझाने के लिए दौड़ पड़ा। यूपी वो तीनों अपने आंख से देख रहा था। और यूपी ने
बहुजन समाजवादी पार्टी की तरफ इशारा,
मैं किसी की तरफ इशारा नहीं कर रहा हूं, लेकिन
चलिए इशारा नहीं कर रहे हैं तो इस सवाल का जवाब दीजिए, क्योंकि अब तक बसपा का नाम आया नहीं हमारी चर्चा में। एक तबका, एक धड़ा बसपा भी तो था ही, वो आग लगा रहा था, बुझा रहा था या बस तमाशा देख रही?
नहीं, मैं अभी भी कहूंगा कि बहुजन समाज पार्टी मान्यवर कांशीराम की बनाई हुई एक पार्टी, राजनीतिक पार्टी है, जिसको मान्यवर कांशीराम कहते थे कि वो राजनीतिक दल नहीं, एक मिशन है, वो एक सामाजिक सांस्कृतिक आंदोलन है। और इस उत्तर भारत की या भारत की पूरी राजनीति को आप माइनस कांशीराम कहीं नहीं देख पाएंगे। एक ऐसा नाम जिसने पूरे भारत की राजनीति को बदल दिया, बहुत बड़े तबके को आत्मविश्वास दिया, राजनीतिक प्रतिनिधित्व दिया, हिस्सेदारी दी। उत्तर भारत में एक दौर था मिले मुलायम कांशीराम, मंडल आंदोलन के समय की वो राजनीति थी, समाजवादी धड़े, अंबेडकरवादी लोग सब मिलकर के लड़ रहे थे। बीच में बहुत तरह के उतार चढ़ाव आए, चीजें बदली। अखिलेश यादव ने 2019 में फिर से कोशिश की, जब मायावती जी के साथ गठबंधन हुआ। जीरो सीट पर बसपा 14 में थी, 19 में 10 पे पहुंच गई, 24 में फिर जीरो पे पहुंच गई, क्योंकि वो अकेले लड़ रही थी। सपा तक
लेकिन लगभग 16 सीट हैं जिन पे नुकसान पहुंचा है।
और इसका भी विश्लेषण लोग कर रहे हैं। मेरा मानना यह है कि आदरणीय मायावती जी हों या कांशीराम जी हों, इन लोगों की जो भूमिका है वो बहुत सुनहरे अक्षरों में रखी जाएगी। लेकिन राजनीति कई बार समाज जब तैयार होता है ना, तो समाज पहचानता है कि अच्छा आपका सम्मान हम करते हैं, हम वो लोग नहीं हैं जो आज भी मायावती जी का कोई अपमान कर दे और हम बर्दाश्त कर लें, लेकिन हम ये जानते हैं कि वो समाज जो मायावती जी का सम्मान बहुत करता है, लेकिन अगर उसे भी दिखा कि इस समय जब संविधान बचाना था, इस समय जब सामाजिक न्याय बचाना है, इस समय जब बीजेपी को हराना जरूरी है, तो उस समाज ने निर्णय ले लिया और उस समाज ने निर्णय लेकर के इंडिया गठबंधन का साथ दिया। मैं यहां एक बदलाव देख रहा हूं। ये बदलाव एक सुखद बदलाव है। ये बदलाव वो है जिसको अखिलेश यादव एक स्लोगन में कहते थे ना कि ये संविधान मंथन का वक्त है, एक तरफ संविधान भक्षक खड़े, एक तरफ संविधान रक्षक खड़े हैं। मैं वहां समाज में जागरूकता देख रहा हूं और केंद्र में होता है समाज।
तो आपको लगता है कि समाज मूव ऑन कर चुका है मायावती से और बहुजन समाज पार्टी से?
एक बड़ा तबका जो संविधान को मानता है, उस बड़े तबके ने संविधान बचाने के लिए और बीजेपी को हराने के लिए वोट किया।
पीडीए का जो नारा है, जिस तरीके से ये चुनाव लड़ा गया है लक्ष्मण जी, आपको लगता है कि जिस सॉल्यूशन का जिक्र डॉक्टर पंकज श्रीवास्तव कर रहे हैं वो सॉल्यूशन ऐसे अचीव हो पाएगा, या फिर पीडीए का ये नारा केवल जो चुनावी राजनीति है वहीं तक महदूद होकर रह जाएगा कि सोशल इंजीनियरिंग करिए, कास्ट स्पेसिफिक आप टिकट डिस्ट्रीब्यूशन करिए, चुनावों में जीत जाइए नंबर्स के भरोसे, या कोई सामाजिक बदलाव भी आप देख पाते हैं?
नहीं नहीं, एक बात बताइए कि आपने सही कहा कि लोग ये कहते हैं कि हम वापस नब्बे के एरा में जा रहे हैं क्योंकि जाति जनगणना की बात होने लगी, पीडीए की बात होने लगी, पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक, तो ये जातिवाद तो बढ़ रहा है। ये बहुत हास्यास्पद है। अमित शाह अगर यही काम करें तो वो चाणक्य बन जाएंगे, उनकी सोशल इंजीनियरिंग कही जाएगी कि अरे देखिए उन्होंने तमाम जातियों को जोड़ करके उत्तर प्रदेश में बीजेपी को सत्तर सीटें, पचहत्तर, उत्तर प्रदेश में सरकार बना ली, अमुक जगह बना ली, अमुक जगह बना ली। वही काम उस तबके के लोग करें आपस में मिल करके, तो वो जातिवाद बढ़ जाएगा।
सर, सवाल मेरा यहीं से है, आपने खुद कहा कि अमित शाह ने ये इस तरह की सोशल इंजीनियरिंग की और इसलिए उत्तर प्रदेश में एक जगह बनाई, लेकिन भला तो नहीं हुआ उन जातियों का। अब वही काम अगर इन्हीं जातियों के लोग मिलकर कर भी रहे हैं तो कितना भला हो जाएगा?
एग्जैक्टली। अब यहीं पर विचारधारा आती है। मायावती जी चार बार मुख्यमंत्री बनी उत्तर प्रदेश की। आप किसी भी एक दलित परिवार से जाकर पूछ लीजिए कि उनके बीच का व्यक्ति जब मुख्यमंत्री बना तो क्या-क्या बदल गया, और जो वोट लेकर के बहुत दिन तक रहा वो नहीं बदल पाया।
मुलायम सिंह यादव मुख्यमंत्री बने तो पूरे तबके में वो किसानों और नौजवानों की बात किया करते थे। मुलायम सिंह तो सीधे जाति की बात राजनीति भी नहीं करते थे। वो कहते थे किसान और नौजवान दो तबके हैं जिसकी राजनीति हमें करनी है। किसान और नौजवान में वो सारे लोग आ जाते हैं जो आज पीडीए में आते हैं। उन्होंने जो काम किया वो उसके पहले नहीं हुआ था। तो जब नियत की बात आती है, योगी आदित्यनाथ खुद का कहते हैं कि मुझे गर्व है कि मैं क्षत्रिय जाति में हूं जिसमें भगवान भी पैदा होते हैं, जबकि वो योग धारण कर चुके हैं, योगी बन चुके हैं, जहां जातियां खत्म हो जाती हैं। उनकी नीयत अलग थी, उनकी विचारधारा अलग थी। उनकी विचारधारा थी उन वोटों को लेकर के कुर्सी पाना और हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करना। अखिलेश यादव, राहुल गांधी या इंडिया गठबंधन के लोग जब ये गोलबंदी कर रहे थे तो उनके एजेंडे क्या थे? हम आएंगे तो जाति जनगणना कराएंगे। क्यों? कि आपको जो नहीं मिला है वो हम आपको दिलाएंगे। ये पॉलिटिकल एजेंडा विचारधारा बताता है। अगर अखिलेश यादव ये कहते हैं कि हम सामाजिक न्याय की बात करते हैं और पीडीए हमारा एनडीए को हराएगा, तो ये पॉलिटिकल स्लोगन है। पीडीए की बात अगर केवल पॉलिटिकल होती तो इतना रिप्रेजेंटेशन न मिलता। और अगर ये रिप्रेजेंटेशन मिला है, आप एक सदन में याद करिए, जिस पार्टी को कहा जाता था वो यादव मुस्लिम की पार्टी है, अब की सदन में उसका नेता जब खड़ा होगा तो उसके पीछे हर तबके के लोग खड़े होंगे, यानी सब मिल तो गए और पॉलिटिकल अलायंस बन गया है। ये पॉलिटिकल अलायंस सोशल अलायंस में तब्दील होगा तब जब आप पॉलिसी अपनी विचारधारा पर बनाएंगे। तो डॉक्टर अंबेडकर और डॉक्टर लोहिया की विचारधारा को जोड़ करके अखिलेश यादव कहते हैं कि 1956 में डॉक्टर अंबेडकर और लोहिया एक साथ मिलकर काम करना चाह रहे थे। पत्र व्यवहार हुआ था, दोनों तैयार थे कि दोनों मिल करके एक बड़ा ख्वाब देख रहे थे। अफसोस ये है कि कुदरत ने डॉक्टर अंबेडकर को हमसे जल्दी छीन लिया। वो प्रयोग बाद में कई बार कोशिश हुई। सामाजिक और सांस्कृतिक आंदोलनों में सौ साल का इतिहास है इस देश का, उत्तर भारत का है। त्रिवेणी संघ, अर्जक संघ से होते हुए, डॉक्टर अंबेडकर से बीपी मंडल होते हुए, मान्यवर कांशीराम से मरहूम मुलायम सिंह यादव होते हुए, आज वो यहां प्रयोग खड़ा है कि सैंतीस लोग जो चुन के गए हैं वो केवल राजनीतिक उपलब्धि नहीं है, वो विचारधारा की जीत है। और इसलिए मैं मानता हूं कि नियत बीजेपी की कभी नहीं थी कि जिनका वोट लिया उनको कोई हिस्सा दिया जाए, उनको केवल अपमान मिला, उन तबकों को अपमान मिला, इसलिए वो लोग वहां आज भी मंत्री बने बैठे हैं, लेकिन उनका वोट नहीं मिला, उनके लोग हार गए।